गुड़ी पड़वा चैत्र नवरात्र के पहले दिन विदर्भ के आसमान में एक दुर्लभ खगोलीय घटना हजारों नागरिकों ने देखी। देर शाम करीब पौने आठ बजे आसमान में उल्का पिंड को किसी आतिशबाजी की तरह गुजरते देखा गया।
जिसने भी देखा वहीं खड़ा होकर खूबसूरत नज़ारे को ताकता ही रहा। उसके बाद तो कई तरह के कयासों का दौर शुरू हो गया। सैकड़ों लोगों ने अपने मोबाइल से शूट कर सोशल मीडिया में वायरल कर दिया। कोई इसे उल्का पिंड के टुकड़े बता रहा था तो किसी का कहना था कि यह किसी अंतरिक्ष यान या सैटेलाइट के टुकड़े भी हो सकते हैं। देर रात तक यह तो स्पष्ट नहीं हो पाया था कि आसमान से गुजरने वाली चीज क्या थी, लेकिन कई जगहों पर तो टुकड़े गिरने भी खबर आनी शुरू हो गई। वरनगांव, भुसावल, अमरावती, चंद्रपुर, nagpur, गढ़चिरौली, जलगांव, आकोट, जामोद सहित कई शहरों में वे गांवों में नागरिकों को यह अद्भुत नजारा देखने को मिला। वरंगांव की सुरक्षा में लगे भारतीय सेना के जवानों ने वीडियो शूट कर जांच के लिए भारतीय सेना को भी भेजा। इस संदर्भ में कई तरह के दावे किए जाते रहे। लोगों में भी जानने की उत्सुकता रही कि आखिर वह चीज क्या थी जो आसमान में नजर आई। कुछ तो इसे यूक्रेन रसिया के युद्ध में दागे जाने वाले मिसाइलों के संदर्भ में भी देख रहे थे। रमन साइंस सेंटर के वैज्ञानिक ने कहा कि वीडियो क्लिप में एक बड़ा चट्टान पृथ्वी की दिशा में आता नजर आ रहा है और वातावरण के संपर्क में आते ही छोटे-छोटे काटोल टुकड़े में बंट गया। कुछ वर्ष पूर्व काटोल में भी उल्कापिंड के अवशेष गिरे थे। चंद्रपुर जिले के सिंधेवाही में तो रहस्यमय उल्कापिंड का एक टुकड़ा भी गिरने की खबर मिली है। वहां के प्रशासन ने भी यह माना है, लेकिन वह टुकड़ा क्या है यह जांच के बाद ही पता चल पाएगा। स्काई वॉच ग्रुप के अध्यक्ष सुरेश चोपड़े ने बताया कि आसमान में जो पिंड नजर आए उसके उल्कापिंड होने की संभावना कम है, लेकिन यह हो सकता है कि किसी उल्कापिंड के काफी छोटे टुकड़े जरूर प्रवेश किया होगा, प्रवेश कर गए हों। अधिक संभावना है कि यह किसी सैटेलाइट के टुकड़े हों। अनेक खगोल शास्त्रियों से इस संदर्भ में जानने का प्रयास किया गया, लेकिन फिलहाल सभी संभावना ही जता पाए। वीडियो में जो टुकड़े नागरिकों को गिरे दिखे हैं वे किसी धातु के रिंग के टुकड़े लग रहे हैं, जैसा किसी रॉकेट आदि में हो सकता है।
सुरेश चोपणे, स्काईवॉच ग्रुप का यहाँ का अध्यक्ष हूँ और पिछले पच्चीस साल से स्पेस ऑब्जर्वेशन करता हूँ। आज शाम को करीब पौने आठ बजे एक दुर्लभ घटना बहुत सारे लोगों ने महाराष्ट्र से देखी है, यानी गढ़चिरौली से जलगांव तक की ये घटना लोगों ने देखी है, वीडियो भी निकाले हैं और फोटोज़ भी आए हैं। तो ये घटना जो घटी है वो उसको देखने के बाद लगता है कि एक आधा सैटेलाइट जो है, किसी एक आधा देश का सैटेलाइट जो एक आधा गिरा होगा एक्सीडेंटली, या फिर किसी देश ने इसको गिराया होगा, क्योंकि ये घटना उल्का वर्षाव की घटना नहीं है, एक या फिर एक आधा फायरबॉल गिरता है उसकी भी घटना नहीं है। हो सकता है कि आधा बहुत बड़ा एक आधा उल्का पिंड अगर आया है, उसके टुकड़े हुए, तो इस प्रकार की बात हो सकती है। मगर जिस प्रकार से वो पृथ्वी पर गिरा, जो कलर उसमें आए थे, उस प्रकार से लगता है कि ये एक आधी मेटेलिक जो चीज़ है उसके साथ में थी, वो गिरी है। तो इस डेफिनेटली आकाश से गिरने वाली एक ही बड़ी चीज़ है, ये एक स्पेस, एक उपग्रह जिसे हम बोलते हैं, तो ये उपग्रह ही हो सकता है। तो हो सकता है कि प्रशासन इसकी और जानकारी दे। एक घटना हमारे सिंदेवाही तालुका चंद्रपुर में भी घटी है जिसमें एक टुकड़ा गिरा है। प्रशासन ने भी कहा है कि एक टुकड़ा गिरा है, मगर उसका कंफर्मेशन अभी तक नहीं हुआ है।
कैमरा पर्सन अखिलेश और राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.